श्रीलंका में चल रहे Asia cup के मैचों पर बारिश की आशंका बनी हुई है। भारत और पाकिस्तान के बीच लीग मुकाबला बारिश की भेंट चढ़ चुका है। रविवार को कोलंबो में दोनों टीमों के बीच सुपर फोर का मुकाबला होना है, लेकिन आशंका जताई जा रही है कि कैंडी के मैच की तरह यह मुकाबला भी बारिश के कारण शायद न हो पाए। दरअसल, कोलंबो में शनिवार की रात से सोमवार तक भारी बारिश और तूफान की आशंका व्यक्त की गई है। हालांकि पाकिस्तान क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा है कि सोमवार 11 सितंबर रिजर्व डे रहेगा। फिलहाल पूरे Asia cup में यही इकलौता मैच है जिसके लिए रिजर्व डे रखा गया है। रिजर्व डे का मतलब है कि अगर रविवार 10 सितंबर को भारत पाकिस्तान के बीच मैच किसी वजह से बाधित होता है तो उसे सोमवार को पूरा किया जाएगा। दोनों क्रिकेट बोर्ड के बीच इस विवाद की शुरुआत तब हुई जब पाकिस्तान को Asia cup की मेजबानी का अधिकार मिला। भारतीय बोर्ड ने अपने खिलाड़ियों की सुरक्षा का हवाला देते हुए अपनी टीम को पाकिस्तान भेजने से इनकार कर दिया। इस दबाव में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इस टूर्नामेंट के कुछ मैच दुबई में कराने का प्रस्ताव रखा, लेकिन यह प्रस्ताव भी भारतीय क्रिकेट बोर्ड को पसंद नहीं आया। यह देखना भी दिलचस्प है कि Asia cup के मैचों के आयोजन को लेकर बीसीसीआई और पीसीबी के बीच विवाद बढ़ता दिख रहा है। ठीक उसी वक्त आपसी संबंधों को बेहतर बनाने की कोशिश में भारतीय क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष रोजर बिन्नी और बोर्ड के पदाधिकारी राजीव शुक्ला Asia cup के मैचों को देखने के लिए पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। लेकिन इस विवाद में सबसे तीखा हमला पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष नज्म सेठी ने बीसीसीआई सचिव और एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष जय शाह पर किया है। उन्होंने आरोप लगाया है कि जय शाह ने पिता amitshah की भारतीय जनता पार्टी से जुड़ी राजनीतिक वजहों के चलते मैचों का आयोजन न तो पाकिस्तान में होने दिया और न ही दुबई में।